दिवाली के ठीक छह दिन बाद लोक आस्था का महापर्व छठ मनाया जाएगा। इसको लेकर गंगा घाटों को तैयार किया जा रहा है। वैसे आपको बता दें कि हर बार की तरफ इस बार भी पटना के गंगा घाटों को खतरनाक माना गया है। इसको लेकर प्रशासन पहले से ही तैयारी करने पर जुटी है। वैसे आपको बता दें कि गंगा के जलस्तर में गिरावट की वजह से इस बार छठ घाट तक छठव्रतियों को जाने में परेशानी थोड़ी कम होगी। गंगा नदी में पानी दूर चले जाने से नगर परिषद के कई घाटों पर व्रतियों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। इसको देखते हुए नगर परिषद प्रशासन ने ये निर्णय लिया है। अवस्थी घाट, गुरुद्वारा घाट, चौधराना घाट, गोलापर घाट, शाटोली घाट, इमलीतल घाट, इन सब पर पानी काफी दूर है। छावनी परिषद के अंतर्गत आने वाले इमलीतल से पीपापुल घाट तक स्थित यही है। इस बार सबसे अधिक भीड़ क्लब घाट, कचहरी घाट, नारियल घाट, नासरीगंज घाट पर पानी रहने के कारण अधिक भीड़ होने की संभावना है। वहीं गुरुद्वारा घाट एवं पीपापुल घाट पर मुख्य धारा पर जाने के लिए व्रतियों की भीड़ होगी। कार्यपालक पदाधिकारी ने बताया कि गुरुद्वारा घाट व नारियल घाट पर मुख्य धारा में जाने के लिए पुलिया एवं रास्ता को निर्माण कराया जाएगा। नारियल घाट पर दूसरी किनारे घाट बनाने को लेकर कार्य शुरू कर दिया गया है। रोशनी की भी व्यवस्था रास्ते पर रहेगी। ऐसे में गंगा के घाटों पर इस बार छठव्रती और उनके घर वाले स्वजन इस बार गंगा के किनारे घाटों तक सवारी से जा सकेंगे। बता दें कि इस बार पार्किंग स्थल से गंगा के घाट की दूरी गंगा में पानी कम होने की वजह से कम होगी। इससे उपवास पर रह रही छठ व्रतियों के लिए घाट तक पहुंचना आसान हो जाएगा। इन व्रतियों को पार्किंग से घाट तक ज्यादा पैदल नहीं चलना पड़ेगा। ऐसे में जिला प्रशासन इसको लेकर इंतजाम कर रहा है। ऐसे में प्रशासन की तैयारी है कि इस बार संपर्क पथ घाट से एकदम करीब हो ताकि व्रतियों को घाट तक पहुंचने में परेशानी ना हो। पटना प्रशासन की माने तो इस बार कई घाटों की स्थिति अच्छी है। नदी में पानी भी कम है। ऐसे में यहाँ घाटों पर पार्किंग की व्यवस्था भी बेहतर हो सकती है।
इस बार घाटों पर पार्किंग से अधिकतम दूरी 500 मीटर तक ही रह जाएगी।
देखिए, उन्हीं व्यवस्थाओं का ही हम निरीक्षण कर रहे थे, इसका अनुश्रवण कर रहे थे कि जो जो छठ को लेकर तैयारियां होती है हर साल और पूर्ववर्ती जो समस्याएं रही हैं उन्हीं के निदान के लिए हम लोग निरीक्षण कर रहे थे। तो जो जो समस्याएं हम लोग नोट डाउन किया है इसको और इसकी तैयारी कराएंगे हम लोग अच्छे से। इस बार जो पानी कम होने के कारण जो नदी के उस पार जो नए घाट निकले हैं उस पर भी पूजा होगी, तो उस पर भी व्यवस्था कराई जा रही है। हाँ, नावों के परिचालन पर पूरा धारा एक सौ चौवालीस रहेगी और प्रतिबंध रहेगा।
आप देख रहे हैं VOCAL4LOCAL, आपकी आवाज है हम।